नमस्कार दोस्तों, लक्ष्मी जी प्रातःकाल में जब पृथ्वी पर भ्रमण करती है तो उसी समय लक्ष्मी जी हमारे द्वार पर प्रवेश करे। इसके लिए आपको ये चार कार्य करने होंगे। अगर आपने इन चार काम को किया तो लक्ष्मी जी आपके घर में प्रवेश कर जाती है। वो कौन से चार काम हैं, क्या करना है, ये जानने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, वो कौन से चार काम हैं जो आपको करने हैं, ये हम आपको बताने वाले हैं। इन चार बातों को ध्यान से सुनिए। अगर आपके पास कलम है तो इसे लिख लीजिए। आपके घर में ये चार कार्य रोज़ाना होते हैं तो आपके घर में लक्ष्मी जी ज़रूर प्रवेश करेंगी। अगर आपके घर में ये चार कार्य नहीं हुए तो लक्ष्मी जी आपके घर में प्रवेश नहीं करेगी। आपको दारिद्रता, लड़ाई झगड़े, क्लेश, बीमारियां इत्यादि जैसी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि सुबह सुबह mata Laxmi संसार पर भ्रमण करती है और साथ में दारिद्रता देवी भी आती है। तो mata Laxmi जी कहती है, जिस घर में प्रातःकाल में दरवाजे पर पानी छींटा गया हो, आंगन में पानी छींटा गया हो, वहाँ मैं अवश्य प्रवेश करूँगी। जिस घर में दरवाजे और आंगन में पानी छींटकर दरवाजे पर दीपक जलाया गया हो या दीप प्रज्वलित किया गया हो, उस घर में मैं बिना सोचे समझे प्रवेश करूंगी। जिस घर में रंगोली हो, जिस घर में दीपक प्रज्वलित हो, जिस घर में पानी छींटा गया हो और जिस घर में और पानी से भरा हुआ कलश दरवाजे पर रखा हो। दोस्तों, अगर आप गांव में जाकर देखोगे तो आपको हर घर के आगे पानी से भरा हुआ कलश दिखाई देगा। जिस घर में दरवाजे पर पानी से भरा कलश रखा गया हो, वहाँ पर मैं बिना सोचे समझे ही प्रवेश कर जाऊंगी, ऐसा mata Laxmi जी कहती है। mata Laxmi जी कहती है, इसीलिए आपको भी mata Laxmi जी को खुश करना है, प्रसन्न करना है, तो आपको रोज़ाना प्रातःकाल में ये चार कार्य अवश्य करने होंगे। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो दारिद्रता आएगी। दारिद्रता के भी कुछ नियम होते हैं। जैसे mata Laxmi जी के कुछ नियम होते हैं, उसी तरह देवी दारिद्रता के भी कुछ नियम होते हैं। जब प्रातःकाल में लक्ष्मी जी के पीछे पीछे दारिद्रता देवी आती है तो वो कहती है कि जिस घर में दीपक जलता मिले तो उस घर में मैं प्रवेश नहीं करूँगी। जिस घर में साफ सफाई मिले तो वहाँ पर भी मैं नहीं जाऊँगी। जिस घर में कलश भरा हुआ मिले उस घर में मैं कभी भी नहीं जाऊंगी। जिस घर के आंगन में रंगोली दिखे तो वहाँ पर भी मैं नहीं जाऊंगी। जैसे mata Laxmi जी के चार नियम हैं तो उसी प्रकार दारिद्रता देवी के भी चार नियम हैं। दारिद्रा देवी कहती है, जिस घर में सुबह बहुत देर तक कंबल तान कर लोग सोते हुए मिले उस घर में मैं ज़रूर प्रवेश करूंगी। और जिस घर में रात के झूठे बर्तन सुबह तक वैसे ही रखे हो तो उस घर में मैं अवश्य प्रवेश करूंगी। जिस घर की महिलाएं दिन के समय में सोती है उस घर में दारिद्रता आती है। जिस घर में लोग लड़ाई झगड़े करते हैं उस घर में दारिद्रता अवश्य प्रवेश करती है। जिस घर में गंदगी होती है उस घर में दारिद्रता ज़रूर आती है, क्योंकि mata Laxmi जी को स्वच्छता, पवित्रता, शुद्धता पसंद होती है। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में लक्ष्मी जी निवास करें तो आपको बताए गए ये चार काम रोज़ाना ही करने हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।